नमस्कार साथियों, आज की वीडियो में आपका स्वागत है। तो आज हम लोग इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे संविधान की प्रस्तावना के बारे में। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एग्जाम में इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आते रहते हैं, तो पूरा वीडियो आप कंप्लीटली ध्यान से देखिए जिससे कि आपके सभी क्वेश्चंस कवर हो सकें, राइट। तो यहाँ पर बात करेंगे संविधान की प्रस्तावना के बारे में, जो कि भारत के संविधान से एक बहुत ही महत्वपूर्ण ताल्लुक रखती है। तो सबसे पहले बात करते हैं कि प्रस्तावना है क्या, उसको आपको समझना जरूरी है। तो आप कह सकते हैं कि जो प्रस्तावना है वो भारत के संविधान की एक भूमिका की भांति है। जैसे कि कोई बुक आप देखते हैं तो उस बुक के पहले दो शब्द दिए जाते हैं या उसकी आमुख दिया जाता है या उस किताब की भूमिका दी जाती है। तो उसी प्रकार से जो संविधान है उसकी भी आमुख या भूमिका या दो शब्दों की भांति प्रस्तावना काम करती है। यानी कि जो संविधान की प्रस्तावना है वो संविधान की भूमिका कही जा सकती है, जिसमें कि क्या दिया गया है, संविधान में जो आदर्श दिए गए हैं, संविधान के जो उद्देश्य हैं, सरकार का स्वरूप कैसा होगा, संविधान के क्या स्रोत होंगे, वो सब चीज़ें प्रस्तावना में दी गई हैं। यानी कि भारत के संविधान में जो जो चीज़ें शामिल की गई हैं उनकी एक झलक प्रस्तावना में मिलती है, राइट। तो संविधान की जो प्रस्तावना है उसको पढ़ने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको पता होना चाहिए। जैसे कि जो संविधान की प्रस्तावना है उसकी शुरुआत कब हुई थी, तो इसकी शुरुआत 1946 में पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा 13 दिसंबर 1946 को रखे गए उद्देश्य प्रस्ताव के द्वारा हुई थी। यानी कि संविधान में शुरुआत में एक उद्देश्य प्रस्ताव लाया गया था, 13 दिसंबर 1946 को लाया था, जवाहरलाल नेहरू ने इसको लाया था। तो इसमें भारत का संविधान किस तरह से निर्मित होगा उसकी एक झलक दी गई थी उद्देश्य प्रस्ताव में, राइट। तो उद्देश्य प्रस्ताव को आप प्रस्तावना की शुरुआत की एक कड़ी समझ सकते हैं, राइट। चलिए यहाँ पर नेक्स्ट पॉइंट है, प्रस्तावना अमेरिकी संविधान से ली गई है, किंतु प्रस्तावना की भाषा पर ऑस्ट्रेलियाई संविधान का प्रभाव है। अगर क्वेश्चन आता है कि जो प्रस्तावना है वो कहाँ से ली गई है, तो आंसर होगा अमेरिकी संविधान से ली गई है, लेकिन प्रस्तावना की जो भाषा है वो ऑस्ट्रेलियाई संविधान से ली गई है, राइट। तो इन दोनों क्वेश्चन के बीच आप अंतर समझ के रखेंगे। साथ ही साथ आपको पता होना चाहिए कि संविधान की जो प्रस्तावना है उसमें अभी तक केवल एक बार संशोधन हुआ है, और वो हुआ है बयालीसवें संविधान संशोधन सन उन्नीस सौ छिहत्तर, नाइनटीन सेवेंटी सिक्स के द्वारा प्रस्तावना में संशोधन हो चुका है। और आपको ये भी ध्यान रखना है कि उस संशोधन में प्रस्तावना में कौन-कौन से वर्ड ऐड किए गए हैं, तो समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता, ठीक है, तो ये तीन वर्ड उसमें ऐड किए गए हैं। तो इन वर्ड्स को भी आप अच्छी तरह से ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो संविधान की जो प्रस्तावना है वो संविधान का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है, तो इसको आप ध्यान रखेंगे। यहाँ तक कि एक जज न्यायविद हुए हैं, यानी कि संविधान के विशेषज्ञ रहे हैं, वकील रहे, प्रतिष्ठित वकील रहे हैं ए एन पालकीवाला, ठीक है। तो पालकीवाला ने प्रस्तावना को संविधान का परिचय पत्र भी कहा है। तो आप समझ सकते हैं कि प्रस्तावना को जब परिचय पत्र कहा गया है तो इसका मतलब समझ सकते हैं कि ये बहुत ही महत्वपूर्ण हिस्सा है, राइट। चलिए अब हम बात करेंगे संविधान की प्रस्तावना है क्या, उसको पढ़ते हैं और उससे रिलेटेड जितने भी वर्ड दिए गए उनको अच्छी तरह से समझते हैं, क्योंकि इसका एग्जाम में बहुत ही अधिक महत्व है, ठीक है। तो भारतीय संविधान की प्रस्तावना आपके सामने स्क्रीन पर दी गई है, तो पूरी प्रस्तावना यहाँ पर लिखी गई है। हमने यहाँ पर कुछ वर्ड्स को अलग कलर में लिखा है क्योंकि उनको एक्सप्लेन करना पड़ेगा, ठीक है। तो पूरी प्रस्तावना आप अच्छी तरह से पढ़िए और इसको मैं एक्सप्लेन करता हूँ, जहाँ जहाँ जो भी वर्ड एक्सप्लेन करने लायक हैं तो मैं उनको एक्सप्लेन करूंगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर दिया गया है, हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथनिरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए उसके समस्त नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा और अवसर की समता प्राप्त कराने के लिए उन सब में व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र की एकता और अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंधुता बढ़ाने के लिए दृढ़ संकल्प होकर आज अपनी इस संविधान सभा में आज तारीख 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को एतद द्वारा इस संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मार्पित करते हैं। तो ये तो रही आपकी प्रस्तावना। जो भी एक उच्च स्तर की तैयारी करता है, जो भी स्टूडेंट एक अच्छे लेवल की तैयारी जैसे कि सिविल सेवा की तैयारी करना चाहता है, तो उसको प्रस्तावना याद होना चाहिए क्योंकि उससे रिलेटेड एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं, राइट। तो सबसे पहले हम कुछ चीज़ों को डिस्कस करेंगे कि हम भारत के लोग, जो यहाँ पे मैंने अलग कलर में लिखा है, तो इसका क्या मतलब है। हम भारत के लोग का मतलब ये है कि जो संविधान है वो भारत के लोगों द्वारा ही इस संविधान को बनाया गया है, राइट। हम भारत के लोग का क्या मतलब है, संविधान को भारत के लोगों ने बनाया है और भारत के लोगों ने इसको स्वीकार किया है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आप ध्यान रखेंगे कि जो संविधान है वो भारतीय जनता को ही समर्पित है, राइट। तो संविधान बनने का जो स्रोत है, जो संविधान की जो मूल शुरुआत की गई है, तो इसको भारतीय लोगों के द्वारा ही इसको शुरू किया गया है, ठीक है। तो अब इसमें कुछ वर्ड्स दिए गए हैं, उनको एक एक करके हम लोग डिस्कस करेंगे क्योंकि वो आपको समझना जरूरी है। तो भारत को एक, हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, देखिए ये जो वर्ड दिया गया है इसको आपको समझना पड़ेगा कि संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न का क्या मतलब है। संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न का मतलब ये कि जो भारत है, ठीक है, वो ना तो किसी अन्य देश पर निर्भर रहेगा और ना ही किसी अन्य देश का डोमिनियन होगा, राइट। और इसका सीधा सा एक सिंपल सा अर्थ समझें तो भारत के ऊपर ना तो कोई आंतरिक शक्ति दबाव दे सकती है और ना ही कोई बाह्य शक्ति दबाव दबाव दे सकती है, यानी कि भारत अपने आंतरिक निर्णय या फिर कोई विदेशी मामले यानी कि बाह्य निर्णय लेने में स्वतंत्र है, इस पर किसी का कोई दबाव नहीं है और भारत जो भी निर्णय लेगा उसको भारत देश में स्वीकार किया जाएगा, यानी कि संप्रभु रहेगा।
तो संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न है तो इसका मतलब यही हुआ कि भारत अपने निर्णयों में स्वतंत्र है, इस पर किसी भी देश का, किसी भी संगठन का इसमें आंतरिक या बाह्य रूप से कोई दबाव नहीं है। तो ये इस शब्द का अर्थ हुआ। इसके बाद देखिए, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी, ठीक है, अगला यहाँ पर शब्द है समाजवादी। तो ये देखिए, समाजवादी जो शब्द था वो पहले संविधान में नहीं था, वो 1976 के बाईसवें संविधान संशोधन से ऐड किया गया है, राइट। तो समाजवादी का सीधा सा क्या सिंपल सा अर्थ होगा कि जो समाजवादी वर्ड है इसका मतलब ये है कि समानता का हक मिलेगा। देश में जो भी नागरिक हैं जिनमें समानता लगभग प्रत्येक पहलू में शामिल होगी, राइट। संपत्ति की जो भी संसाधन है, देश में जो भी चीज़ें शामिल हैं, उन पर सभी लोगों का हक होगा, चाहे गरीब हो चाहे अमीर हो, सभी का उसमें हक होगा। तो ये एक समाजवादी कॉन्सेप्ट है, राइट। तो इन सब पॉइंट को ध्यान रखेंगे। और ध्यान देने योग्य बात ये भी है कि जो भारतीय समाजवाद है वो लोकतांत्रिक समाजवाद है, ना कि साम्यवादी समाजवाद। जैसे कि जो साम्यवादी समाजवाद है जैसे कि रूस, वैसा नहीं है। भारत का जो समाजवाद है वो लोकतांत्रिक समाजवाद है, जिसमें कि सभी लोगों का समान रूप से राष्ट्रीय संपत्तियों पर हक होता है, राइट। इसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट शब्द दिया गया कि संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष, बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड है और ये वर्ड भी बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा जोड़ा गया है, राइट। तो इसका सीधा सा अर्थ ये है कि देश का कोई भी धर्म नहीं होगा, देश का कोई भी पंथ नहीं होगा, यानी कि एक तरह से इसको धर्मनिरपेक्ष राज्य के रूप में यहाँ पे लिखा गया है, ठीक है। यानी कि जो देश है, ठीक है, देश है उसका कोई भी पंथ, कोई भी धर्म नहीं है और भारत सभी धर्मों को एक तरह से समान रूप से ट्रीट करेगा। भारत की नज़रों में, देश की नज़रों में सभी धर्म समान होंगे और देश का कोई भी धर्म नहीं होगा। तो ये सब चीज़ें इस वर्ड में इंक्लूड है, राइट। इसके बाद लोकतंत्रात्मक गणराज्य, यहाँ पे ये वर्ड दिया गया है, ठीक। तो इसमें एक शब्द है लोकतंत्रात्मक और एक शब्द है गणराज्य, तो दोनों का अलग-अलग अर्थ है। तो सबसे पहले बात करते हैं लोकतंत्रात्मक शब्द के बारे में। तो लोकतांत्रिक व्यवस्था का सीधा सा अर्थ है कि जो शासन का संचालन है वो भारत की जनता में निहित है, यानी कि जो देश में शासन किया जा रहा है वो किसी राजा महाराजा द्वारा नहीं किया जा रहा है, वो भारत की जनता के द्वारा किया जाए। जनता के जो प्रतिनिधि हैं वो देश पर शासन करते हैं और उन प्रतिनिधियों को जनता ही चुनती है, ठीक है। तो लोकतंत्र एक प्रक्रिया है, ठीक है। और यहाँ पर यह भी ध्यान रखेंगे कि लोकतंत्र दो प्रकार का होता है, प्रत्यक्ष लोकतंत्र और अप्रत्यक्ष लोकतंत्र, ठीक है। प्रत्यक्ष लोकतंत्र में क्या होता है कि जो जनता होती है वो शासन में सीधे भागीदारी निभाती है, जैसे कि स्विट्जरलैंड में सभी लोग एक तरह से शासन की कार्यप्रणाली में हिस्सा लेते हैं। और अप्रत्यक्ष लोकतंत्र का मतलब होता है कि जो जनता द्वारा चुने गए प्रतिनिधि हैं वो शासन चलाते हैं। तो इंडिया में अप्रत्यक्ष लोकतंत्र को अपनाया गया है। तो इन सब पॉइंट को आप ध्यान रखेंगे। तो लोकतंत्रात्मक व्यवस्था का सीधा सा मतलब यही होगा कि देश में जनता का शासन है, ठीक है। अब इसके बाद बात करते हैं गणराज्य के बारे में, ठीक है। अगला शब्द है लोकतांत्रिक गणराज्य, ठीक है। तो गणराज्य का क्या मतलब है? देखिए, गणराज्य का सीधा सा मतलब है कि देश का जो हेड है वो वंशानुगत नहीं है, ठीक है। यानी कि एक गणतंत्र या जो गणराज्य है उसमें राज्य का जो प्रमुख होता है, जो राष्ट्र का प्रमुख होता है, जैसे कि इंडिया में राष्ट्र का प्रमुख कौन होता है? राष्ट्रपति। तो वो लोगों द्वारा निर्वाचित है। गणराज्य में क्या होता है, राष्ट्र का जो प्रमुख होता है या मुखिया होता है वो लोगों द्वारा निर्वाचित होता है, भले ही वो अप्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित हो, जैसे कि राष्ट्रपति का जो निर्वाचन होता है वो अप्रत्यक्ष निर्वाचन पद्धति से होता है, लेकिन कहीं ना कहीं वो लोगों द्वारा अप्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित होता है, ठीक है। तो उसको गणराज्य कहते हैं। तो भारत का राष्ट्रपति भी इसी तरह का एक उदाहरण है, ठीक है। लेकिन इंग्लैंड में क्या है, इंग्लैंड में जैसे कि रानी वहाँ की हेड है तो वो गणराज्य नहीं कहा जा सकता है, ठीक है। हालांकि वास्तव में वहाँ पे एक लोकतंत्र ही है, लेकिन सैद्धांतिक रूप से उसको गणराज्य नहीं कहा जा सकता है, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे कि गणराज्य का सीधा सा अर्थ यही होगा कि जो राजनीतिक संप्रभुता है वो जो है देश की जनता में निहित होती है और जनता ही अपने द्वारा देश के हेड का चयन करती है, तो वो गणराज्य का मतलब होता है। तो अब हम फिर से पूरी लाइन को पढ़ेंगे। हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंच निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए उसके समस्त नागरिकों को अब कौन-कौन सी चीजें प्रोवाइड की जाएंगी, तो वो देखिए येलो कलर में यहाँ पर दी गई हैं। देखिए समस्त नागरिकों को क्या मिलेगा, सामाजिक, आर्थिक और राजनैतिक न्याय मिलेगा। देखिए ध्यान रखेंगे, एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि ऐसे क्वेश्चन बन जाता है कि निम्न में से कौन सा न्याय भारत की संविधान की प्रस्तावना में नहीं है, तो आपको ये पता होना चाहिए कि कौन से न्याय शामिल हैं। तो कौन से न्याय शामिल हैं, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय दिए गए हैं, ठीक है। सामाजिक न्याय का सीधा सा क्या अर्थ होगा वो आपको पता होना चाहिए। सामाजिक न्याय का सीधा सा अर्थ है कि जी हर व्यक्ति के साथ जाति, रंग, धर्म, लिंग इनके आधार पर कोई भी भेदभाव नहीं किया जाएगा, राइट। यानी कि समाज में किसी विशेष वर्ग के लिए विशेषाधिकारों की समाप्ति कर दी जाएगी, किसी के लिए कोई विशेषाधिकार नहीं होगा। और जो भी वर्ग हैं, अनुसूचित जाति है, जनजाति है, पिछड़े वर्ग हैं या फिर महिलाएं हैं, उनको एक तरह से सामाजिक रूप से न्याय मिलेगा, सभी बराबर होंगी, राइट। आर्थिक न्याय का क्या मतलब है? आर्थिक न्याय का मतलब है कि जो आर्थिक कारणों के आधार पर कोई भी जो व्यक्ति है उससे कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा। और इसमें जैसे कोई की आय है, कोई संपत्ति है, उसकी असमानता को दूर करने की भी इसमें कोशिश की जाएगी, तो ये भी न्याय है। और राजनैतिक न्याय यहाँ पर दिया गया है, तो राजनैतिक न्याय का सीधा सा अर्थ है कि जो हर व्यक्ति है, जो भी व्यक्ति है, उसको समान राजनीतिक अधिकार प्राप्त होंगे, चाहे वो राजनीतिक पार्टियों में शामिल होने का, चुनाव लड़ने का, वो सभी अधिकार प्राप्त हो सकते हैं। तो इस तरह का इसमें न्याय दिया गया है, राइट। इसके बाद इसमें क्या दिया गया है, इसमें देखिए दिया गया है कि विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास और इन सब की समता भी दी गई है, राइट।
विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता दी गई है। तो कौन-कौन सी स्वतंत्रताएँ दी गई, एग्जाम में पूछा जाता है। विचार, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, विश्वास की, धर्म को अपनाने की और उपासना की स्वतंत्रता दी गई है। और स्वतंत्रता का सीधा सा अर्थ होता है कि लोगों की जो गतिविधियाँ हैं, जो एक्टिविटीज़ हैं, उन पर किसी भी प्रकार की रोक टोक नहीं लगेगी, राइट। और कोई भी व्यक्ति के विकास के लिए सभी उसको अवसर दिए जाएँगे। तो ये सभी स्वतंत्रताएँ दी गई हैं। कोई भी विचार, कोई भी आप एक्सप्रेशन कर सकते हैं, बोलने की स्वतंत्रता है, धर्म को अपनाने की स्वतंत्रता है, तो वो सब स्वतंत्रताएँ इसमें दी गई हैं। और प्रतिष्ठा और अवसर की समता, राइट, देखिए ध्यान रखिएगा कौन सी समता दी गई, एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि कौन सी समता, अ, प्रस्तावना में शामिल की गई है, तो प्रतिष्ठा की समता है और अवसर की समता है, राइट। समता का सीधा सा क्या अर्थ है कि समाज के कोई भी वर्ग, भारत के जो भी, अ, क्लास हैं, जो भी जातियाँ हैं या फिर जो भी वर्ग है, उसके लिए जो विशेषाधिकार है वो नहीं होंगे, सभी के लिए समान अवसर मिलेगा। जैसे कोई भी वैकेंसी निकलती है, नौकरी निकलती है, तो सभी को समान अधिकार मिलेंगे, ठीक है। तो अब फिर से मैं आपको, अ, एक बार फिर से मैं बताना चाहूँगा कि सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय मिलेगा, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता मिलेगी, प्रतिष्ठा और अवसर की समता मिलेगी। तो ये सब चीज़ें प्राप्त कराने के लिए और उन सब में व्यक्ति की गरिमा, राष्ट्र की एकता और अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंधुता बढ़ाने के लिए दृढ़ संकल्प होकर अपनी संविधान सभा में आज तारीख 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को एतद द्वारा इस संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मार्पित करते हैं। तो ये सब चीज़ें जो है प्रस्तावना में शामिल की गई हैं। प्रस्तावना का सीधा सा उद्देश्य ये है कि जैसी इसमें जो लिखा है कि समाजवादी देश होगा, पंथ निरपेक्ष होगा, लोकतांत्रिक होगा, गणराज्य होगा, या सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय मिलेगा, स्वतंत्रता मिलेगी, समता मिलेगी, तो ये सब चीज़ें देने के लिए भारत का जो संविधान है वो कृत संकल्प है और ऐसी संकल्पना इस प्रस्तावना में शामिल की गई है, राइट। चलिए अब हम लोग बात कर लेते हैं, ये हम लोगों ने डिस्कस कर लिया है कि प्रस्तावना में जो शब्द दिए गए हैं उनका वास्तविक अर्थ क्या है, उसको हम लोगों ने देख लिया है। इसके बाद हम लोग बात करेंगे कि क्या प्रस्तावना संविधान का अंग है या नहीं है, या फिर प्रस्तावना में संशोधन हो सकता है या नहीं हो सकता। दो बातों पे हम लोग चर्चा करेंगे। तो इसमें देखिए कुछ केस आए हैं, उनको हम लोग यहाँ पे पढ़ेंगे, क्योंकि जो केसेस आए हैं उनसे रिलेटेड, अ, कुछ, अ, जैसे कोई भी केस होता है तो उसमें ये नहीं होता कि प्रस्तावना को लेकर केस गया है। केस किसी भी मुद्दे पर जा सकता है सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट में, लेकिन उस समय हो सकता है कि प्रस्तावना से लेकर कुछ चर्चा वहाँ पे की गई हो, उससे रिलेटेड कुछ जजमेंट दिया गया हो। तो सबसे पहला जो केस आया था बेरूबाड़ी मामला 1960 में, तो इसमें कहा गया था कि प्रस्तावना संविधान का अंग नहीं है। देखिए आज की कंडीशन की बात हम नहीं कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं 1960 में जो केस आया था बेरूबाड़ी मामला। बेरूबाड़ी एक, अ, भारतीय क्षेत्र था जो कि पाकिस्तान को दिया जाना था, ठीक है, उस समय का जो पाकिस्तान था उसको दिया जाना था। तो उस समय केस में जो डिस्कशन हुआ प्रस्तावना के ऊपर, तो उस समय मना कर दिया गया, यानी कि संविधान का प्रस्तावना एक अंग नहीं है। अब यहाँ पर एक ध्या-, बात ध्यान रखेंगे, अगर कोई चीज संविधान का हिस्सा है ही नहीं तो उसमें संशोधन नहीं हो सकता है। सीधी सी बात है, अगर प्रस्तावना संविधान का हिस्सा नहीं है तो उसमें संशोधन आप कर ही नहीं सकते, क्योंकि जो चीज़ संविधान का हिस्सा नहीं है तो उसमें क्या संशोधन करेंगे। अगर प्रस्तावना संविधान का हिस्सा है, यानी कि संविधान का हिस्सा है, तो यानी कि वो संविधान में शामिल है, तो उसमें संशोधन भी हो सकता है। तो सीधी सी बात है कि अगर प्रस्तावना संविधान का अंग है तो संशोधन होगा। तो आज की डेट, आज की डेट में क्या है, तो वो संविधान का हिस्सा है, वो कैसे मैं आपको आगे बताता हूँ। देखिए इसके बाद जो केस आता है सज्जन सिंह, सज्जन सिंह बनाम राजस्थान राज्य, 1964 में एक मामला आया था, उसमें भी ऊपर वाली बात यानी कि संविधान का वो अंग नहीं है, यही बात कह दी गई थी, ठीक है। इसके बाद अगला केस आता है गोलकनाथ केस बनाम पंजाब राज्य उन्नीस सौ सड़सठ। इसमें कहीं ना कहीं प्रस्तावना को संविधान की मूल आत्मा कहा गया, लेकिन खुलकर ये स्वीकार नहीं किया गया कि वो संविधान का हिस्सा है, राइट। इसके बाद अंततः एक और केस आता है जिसका नाम है केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य, और इस केस में अंततः प्रस्तावना को संविधान का एक अभिन्न हिस्सा मान लिया गया, यानी कि प्रस्तावना संविधान का हिस्सा है। तो आज की डेट हम बात करते हैं तो संविधान का वो एक हिस्सा है, अंग है, और अंग है तो संशोधन भी हो सकता है। तो इसी के तहत फिर बाद में बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 द्वारा इसमें संशोधन होता है, राइट। तो आज की डेट में अगर आपसे कोई पूछता है कि संविधान की जो प्रस्तावना है क्या वो संविधान का हिस्सा है, तो सीधी सी बात वो हिस्सा है और उसमें संशोधन भी हो सकता है, राइट। तो ये सब चीज़ें आज की वीडियो में हम लोगों ने डिस्कस की हैं, राइट। और इम्पोर्टेंट वीडियो है, उसको आप अच्छी तरह से, अ, कवर करेंगे, आप दो बार भी इसको देख सकते हैं, राइट। तो फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।